hyperbolic function के लिए हम लोग पास एक theorem है कि differentiation अगर हम लोग उसको देख ले तो अगर यहां पर derivative d over dx of cos of hyperbolic of x equal है sin of hyperbolic of x इस equation को या theorem को हम लोग प्रूफ करेंगे कि किस तरह derivative of cos of hyperbolic of x sin hyperbolic of x के बराबर है प्रूफ करने से पहले हम लोग hyperbolic function को देखेंगे कि cos of hyperbolic of x equal है e of x यानिक exponential of x plus e of minus x over 2 और इसी तरह sin of hyperbolic of x equal है लोग पास e of x minus e of minus x by 2 अभी यहां पर derivation अगर हम लोग ले दें left-hand side का तो cos of hyperbolic of x हम लोग देख सकते हैं e of x plus e of minus x over 2 इसके हम लोग derivative लेंगे विद रिस्पेक्ट टू x के साथ तो विद रिस्पेक्ट टू x के साथ हम लोग इसकी derivative लेंगे d over dx तो हम लोग पास equation किस तरह आएगा कि exponential को हम लोग जो यहां पर 2 है इसको बाहर निकालेंगे क्योंकि यह constant है और derivative को हम लोग बाकी exponential के साथ हम लोग multiply करेंगे जिस तरह यहां पर आगे हम लोग पास 1 over 2 d over dx अगर हम लोग लें d over dx of e of x plus d over dx of e of minus x यहां पर हम लोग देखेंगे कि 1 over 2 तो इसी तरह रहेगा लेकिन d और dx जो हम लोग पास exponential की derivative जो है जब हम लोग इसकी derivative लेंगे तो वो है इसी तरह e of x आएगा और यहां पर second portion में हम लोग बारस exponential minus sign है फिर e of minus x आएगा लेकिन d over dx हम लोग पास minus x भी आएगा ठीक है minus x अगर d over dx minus x को देख ले तो वो कर जाएगा लेकिन यहां हम लोग एक और step करेंगे कि 1 over 2 e of x plus minus को हम लोग बाहिर निकालेंगे तो क्या आएगा हम लोग पास minus 1 d x over dx यहां यहां पर आएगा minus 1 में बाहिर निकाल दिया तो यह दोनों कर जाएगा करने के बाद हम लोग क्या करेंगे इसको इसके बाद हम लोग आएंगे यहां पर 1 over 2 लोग पास बाके रहेगा और e of x minus 1 plus के साथ minus e of यहां पर हम लोग पास e of x भी है minus x e of minus x तो इसके बाद अगर मैं यह 2 को अंदर लिया हूं तो क्या होगा e of x minus e of minus x by 2 यह चीज़ जो है अगर हम लोग इस चीज़ को देख लें तो हम लोग पास इस चीज़ के बराबर है sin hyperbolic of x which is equal to sin hyperbolic of x तो इस तो इस तरह में लोग पास प्रूफ हो गया के d or dx of cause of hyperbolic of x is equal to sin of hyperbolic of x के बराबर है